हेलो दोस्तों, मैं अरहान और ये दूसरा tutorial C++ का। इसमें भी मैं आपको hello world program बनाना बताऊंगा। और जैसा कि मैंने पहले आप लोगों को ये बता दिया था कि ये tutorial Hindi में है और वैसे स्टूडेंट के लिए जिन्हें थोड़ी परेशानी होती है इंग्लिश में। तो अगर आप चाहते हैं कि ये tutorial ENGLISH में भी हो तो आप कमेंट में बता सकते हैं और आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो इस tutorial में दोस्तों मैं आप लोगों को ये बताऊंगा कि C++ का hello world program Xcode में कैसे बनाएंगे। Xcode IDE होती है जो कि मैक या एप्पल के साथ एप्पल के साथ आती है और जिसमें हम लोग आईफोन, आईपैड के लिए एप्लीकेशंस ये सब वगैरह बनाते हैं। तो मैं उसी में आपको बताऊंगा उस IDE में कि hello world program C++ का उसमें कैसे बनाते हैं। तो चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं कि उसमें Xcode में कैसे प्रोग्राम बनाए hello world. तो सबसे पहले हम लोग यहाँ Xcode search करते हैं और ये टॉप पे Xcode आ गया और हिट करते हैं इंटर और यहाँ एक इंटरफेस खुला है Xcode का, ठीक है। यहाँ बहुत सारे ऑप्शन हैं और आपने जो पहले प्रोजेक्ट बनाए होंगे उसकी भी यहाँ पे हायरार्की है, बट मैं नया प्रोजेक्ट बना क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट और एक इंटरफेस खुला है ऐसा और इसमें से हमें एप्लीकेशन चुनना है। जी हाँ, ये एप्लीकेशन आप देख सकते हैं यहाँ पे। और उसके बाद कमांड लाइन टूल, इसके बाद नेक्स्ट इंटर करते हैं। फिर प्रोडक्ट नेम में आपको जो देना है, यानी हमारा तो hello world program है तो यहाँ हम hello world लिख देते हैं। यहाँ ऑर्गेनाइजेशन नेम अगर आप नहीं चाहते हैं कि नहीं दें तो आप इसे ब्लैंक भी रख सकते हैं। कंपनी आइडेंटिफायर कुछ भी यहाँ दे सकते हैं, hello world dot com, Arhan, कुछ भी दे सकते हैं अभी के लिए फ़िलहाल। और यहाँ सबसे इम्पोर्टेंट बात कि टाइप, ये जो टाइप है इसको देखना मत भूलिए। यहाँ बहुत सारे टाइप्स है, core data, C, C plus plus, core foundation. तो हमें अभी C++ की ज़रूरत है इसलिए सी, इस पर हम सी की भी कोडिंग कर सकते हैं, C++ की भी कर सकते हैं। तो अभी तो हमें C++ की ज़रूरत है, इसी वजह से हम लोग C++ select करते हैं। और use automatic reference counting ARC, इसका इस्तेमाल हम लोग करके बनाएंगे। ये क्या है दोस्तों, मैं आगे के ट्यूटोरियल्स में आपको बताऊंगा। अभी के लिए फ़िलहाल इसे टिक करते हैं और नेक्स्ट करते हैं। और एक और इंटरफेस खुला है, ये पूछ रहा है कि आप कहाँ सेव करना चाहते हैं, तो फ़िलहाल के लिए आप जो भी फोल्डर बनाओ उसमें सेव कर दो दोस्तों। मैं अभी डेस्कटॉप पे कर रहा हूँ।
और इतना करने के बाद एक इंटरफेस खुल गया पूरा एक्सकोड आईडीई का। और इसमें से हम लोगों को देखना है कि Hello world program कहाँ पे कैसे बनेगा। तो सबसे पहले देखिए इस साइड यहाँ पे मेरा कर्सर है, यहाँ पे मैं माउस पॉइंटर ले जा रहा हूँ। इस प्रोजेक्ट है, इस पे प्रोजेक्ट की जो जो इन्फॉर्मेशन होगी आपको इस पे मिल जाएगी। तो हम लोग main dot C P P, हम लोग को जैसा याद होगा कि C++ में भी मेन फंक्शन होते हैं। पिछले ट्यूटोरियल्स में मैंने आप लोगों को बताया था। तो ये C++ डॉट नाम की फाइल बन रही है main dot C plus plus, तो इस पर हम लोग क्लिक करते हैं और ये दोस्तों हमारा आ गया ये इंटरफेस। और आप लोगों को जैसा याद होगा कि जिस ऑनलाइन कंपाइलर में जब हमने बनाया था, अगर पिछला tutorial आप लोगों ने देखा हो तो उसमें भी इसी तरह का फॉर्मेट Hello world के साथ आ गया था और इसमें भी इसी फॉर्मेट में आ गया। तो चलिए, अगर आपने नहीं देखा तो मैं फिर से इसे बता देता हूँ कि ये क्या है। इससे देखिए, पहले सबसे पहले है हैज़ इंक्लूड आईओएस स्ट्रीम है, ये हैज़ प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव है। प्री प्रोसेसर डायरेक्टिव के बारे में मैंने बताया था आप लोगों को कि इसके बारे में मैं आपको और नेक्स्ट चैप्टर में बताऊंगा। अभी तो ये Hello world program है और जैसे जैसे मैं आगे चैप्टर्स बताऊंगा तो ये इसे भी डिटेल में बताऊंगा। अभी आप ये जान लीजिए कि कोई भी C++ program बनाने के लिए इस लाइन की बहुत ज़रूरत है, इसे हम ऐड करते ही करते हैं। तो एक ये हो गया। इंट मेन, इंट मेन के बारे में मैं समझाता हूँ। मेन इज़ एंट्री पॉइंट, ये एंट्री पॉइंट है किसी भी C प्लस प्रोग्राम की शुरुआत करने के लिए। इसकी बहुत ज़रूरत है, बिना इसके हम नहीं कर सकते। जिस तरह हमारे घरों में दरवाजे होते हैं उसी तरह एंट्री करने के लिए, उसी तरह मेन एंट्री पॉइंट है कोडिंग करने के लिए, यहाँ कोड कुछ भी लिखने के लिए। और इंट, इंट है उसका रिटर्न टाइप, और इस पूरे को हम कह देंगे ये फंक्शन है। ये फंक्शन इंट मेन है जो कि आर्गुमेंट ले रहा है। इसके बारे में हम लोग दोस्तों अभी बात नहीं करेंगे, अभी सिर्फ इसे एज इट इज़ जैसा है वैसे ही रहने देते हैं। अभी इंट है रिटर्न, रिटर्न टाइप मेन का, अब ये क्या रिटर्न कर रहा है सवाल ये है। सबसे पहले तो ये देखते हैं कि फंक्शन कैसे लिखते हैं। पहला हो गया रिटर्न टाइप, ये रिटर्न टाइप इंट को रिटर्न टाइप कहेंगे, मेन जो फंक्शन का नाम है, और इसे एक इस वाले और इस वाले ब्रैकेट के बीच में लिखेंगे। इसके अंदर की चीज़ों को अभी डिस्कस नहीं करते हैं दोस्तों, ये तरीका है फंक्शन लिखने का। फिर उसके बाद एक ब्रेसेस यहाँ खो, खोलते हैं और फिर जहाँ हमारा फंक्शन कंप्लीट होता है वहाँ पे ब्रेसेस बंद कर देते हैं, ठीक है। तो ये फंक्शन लिखने का ऐसा तरीका है। अब इंट मेन फंक्शन लिख दिया मैंने। अब फंक्शन के अंदर आइए देखते हैं क्या लिखते हैं। हमें Hello world program चाहिए, Hello world दिखाना है कि Hello world कैसे हो बनेगा, कैसे ये प्रिंट होगा। आप Hello world कुछ भी इस कोड्स के अंदर कुछ भी लिख देंगे तो वो प्रिंट हो जाएगा आपके कंसोल पे। जैसे लिखते हैं hi C sorry hi C plus plus tutorial, हमने ये लिख दिया। अब ये हमारा प्रिंट हो जाएगा। तो अब ये प्रिंट कैसे होगा? सी आउट मैंने पिछले बार भी बताया था, इस बार भी बताता हूँ। सी आउट किसी भी चीज़ को प्रिंट कराने के लिए, कंसोल पे दिखाने के लिए यूज़ होता है। ये भी एक फंक्शन है, इसके बारे में फंक्शन चैप्टर हम लोग आगे के ट्यूटोरियल्स में पढ़ेंगे दोस्तों। अभी हम ये जान लेते हैं कि सी आउट का सिर्फ ये यूज़ इतना है कि इस, इसका इस्तेमाल करके हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी चीज़ को प्रिंट करा सकते हैं। और उसके ये तरीका है, इसको इस वाले ऐसे करते हैं, यहाँ पे ये खोलते हैं, फिर उसके बाद कोड्स के अंदर हम लोग लिखते हैं कि जो भी कोड्स के अंदर लिखेंगे वो हमारा कंसोल पे प्रिंट हो जाएगा। और ये देखिए दोस्तों, ये black back slash N sorry back slash N है जो न्यू लाइन का काम करता है। तो अभी हमें इसकी कोई ज़रूरत है नहीं, बट न्यू लाइन में नेक्स्ट लाइन जैसे हम लोग चेंज करते हैं नेक्स्ट लाइन, उसी तरह ये भी काम करता है। बट अभी इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, सिर्फ हमारा एक ही है। अगर न्यू लाइन में देखना चाहते हैं तो देख लीजिए फिर से यहाँ एक हेलो सॉरी Hello world मैंने लिख दिया न्यू लाइन के बाद। अब हम कंसोल में इसका आउटपुट देखेंगे कैसे होता है। और standard dot C C out, ये एक्स कोड में हम लोग स्टैंडर्ड डॉट सी आउट करके लिखते हैं और दूसरे कंपाइलर्स पे सिर्फ सी आउट ही लिखेंगे तो हमारा काम हो जाएगा, ठीक है। और रिटर्न ज़ीरो, रिटर्न अब मेन फंक्शन कुछ रिटर्न कर करा रहा है दोस्तों, उसको कुछ रिटर्न टाइप चाहिए जो, जो कि इंट टाइप का है, तो इंटीजर है यहाँ ज़ीरो और उसे मैं अभी ज़ीरो रिटर्न कर दे रहा हूँ, ठीक है। अब हम चलिए आउटपुट देखते हैं क्या आता है। तो ऊपर में यहाँ पे आपके रन बटन होगा, इस रन बटन पे क्लिक करते ही आपकी कंपाइलिंग लिंकिंग शुरू हो गई, build success and hi C plus plus hello world. जी हाँ दोस्तों, आप यहाँ देख सकते हैं आउटपुट कि इसके बारे में मैं बात कर रहा हूँ। तो हेलो सी प्लस, ये देखिए न्यू लाइन का क्या फ़ायदा है कि एक लाइन वो ब्रेक कर देते हैं, जैसे hi C plus plus tutorial, फिर ब्रेक वन लाइन, उसके बाद Hello world. तो दोस्तों मेरे ख्याल से आप लोगों को ये Hello world program Xcode पे कैसे बनाते हैं ये समझ आ गया होगा। आज के लिए अभी के लिए इतना ही, और फिर मैं और ट्यूटोरियल्स बनाऊंगा। आ, इसके लिए आपका फीडबैक और कमेंट्स ज़रूरी है दोस्तों, तो ज़रूर कमेंट करें। आपको सजेशन है कोई तो सजेशन भी करें। सो अभी के लिए दोस्तों बाय।